Dear friends, myself Dr.SGoswamiclasses welcome you on my YouTube channel Dr.SGoswami's English classes. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज अंग्रेजी के प्रसिद्ध नाटककार और कवि विलियम शेक्सपियर की बर्थ और डेथ एनिवर्सरी है। और दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि विलियम शेक्सपियर एक ऐसे महान व्यक्तित्व हुए हैं, एक इस तरह के रेनेसा एलिजाबेथन एज के पोइट और ड्रामेटिस्ट हुए हैं जिनका अंग्रेजी साहित्य में कोई भी सानी नहीं है। केवल नाटक के क्षेत्र में ही नहीं, बल्कि इन्होंने जो पोइट्री राइटिंग होती है, जो कविता लेखन होता है, उसके क्षेत्र में भी इन्होंने बहुत ही एक अच्छा कार्य किया और एक सौ चौवन सोनेट्स इन्होंने लिखी, 37 प्लेज लिखे और इसके अलावा इनको ट्रेजेडीज़, जो ट्रेजेडी होती है, ट्रेजेडी किंग के रूप की भी उपाधि हम इनको दी गई है। मतलब ट्रेजेडी इन्होंने ऐसी लिखी हैं जो वास्तव में पढ़ने लायक होती हैं। अगर जो हम बात करें मूवीज़ की, तो मूवीज़ में जो डायरेक्टर होते हैं, जब वो नाटक पे बनाने की सोचते हैं इंग्लिश में कोई ट्रेजेडी लिखने की, तो वहाँ पर वो शेक्सपियर के नाटकों को ही लेना पसंद करते हैं। तो दोस्तों, शेक्सपियर के बारे में तो मैं बातें करता रहूँगा तो शायद पता नहीं कितने दिन बीत जाएं और शेक्सपियर के बारे में बातें ख़त्म नहीं होंगी, क्योंकि शेक्सपियर का विषय अपने आप में बहुत ही डीप है। दोस्तों, तो मैंने ऐसे महान व्यक्तित्व को ट्रिब्यूट देने के लिए एक कंपटीशन का आयोजन किया था दोस्तों। और ये जो कंपटीशन हमने किया था, ये इसमें शेक्सपियर के लिए, जो विलियम शेक्सपियर की आपको एक तस्वीर बनाकर भेजनी थी। एक तो ये कंपटीशन था, दूसरा था कि एक तो ये था विलियम शेक्सपियर की तस्वीर और उसके नाटकों से जुड़ी हुई तस्वीर बनाकर भेजनी थी, अच्छी तरह से उसको कलर वगैरह वगैरह करके बहुत सुंदर रूप में प्रस्तुत करनी थी आपको। और दूसरा ये था कि आपको जो कविता है एक शेक्सपियर की लाइफ के बारे में या फिर उसके लाइफ स्टाइल और इसके अलावा उनके नाटकों के ऊपर कोई कविता बनाकर आपको भेजनी थी दोस्तों। तो इसकी जो तारीख है हमने डिसाइड कर रखी थी कि 20 से 25 तारीख तक, कि 20 से लेके 20 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल तक ये आपको भेजना था। लेकिन दोस्तों, आप लोगों का रेस्पॉन्स देखते हुए जिस तरह से एक अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है और मेरे पास मैसेज पे मैसेज आ रहे हैं, कॉल पर कॉल आ रही हैं और कुछ बच्चों का कल रात मेरे पास कॉल आया, सर प्लीज़ हमें थोड़ा सा समय और दे दीजिए। तो मुझे लगा कि बच्चों की जब क्यूरियोसिटी ज़्यादा है तो क्यों ना समय को बढ़ा दिया जाए। तो मैंने दोस्तों इसका जो टाइम है वो एक्सटेंड कर दिया है, इसको बढ़ा दिया है टाइम को आगे। तो अब ये जो कंपटीशन है इसके जो कंटेंट्स हैं आप मेरे जीमेल आईडी पर, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था, मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। जो मेरा जीमेल आईडी है Sachin dot G S W M at the rate Gmail dot com. इस पर आप मुझे कंटेंट्स अपने भेज सकते हैं और व्हाट्सएप भी आप कर सकते हैं। दोस्तों, साथ ही साथ जब आप कंटेंट्स भेज रहे हैं तो उसमें अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर और लिखना ना भूलें। अगर जो आप व्हाट्सएप पर भेज रहे हैं तो अपना ईमेल एड्रेस भी मेंशन करें। तो दोस्तों, इस तरह से आप ये कंटेंट भेज सकते हैं। और ये मैंने आपको बताया था, जो भी इसमें पार्टिसिपेट करेगा इस कंपटीशन में सभी को निश्चित रूप से सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएंगे उनको स्पेशल प्राइजेस भी दिए जाएंगे इस कंपटीशन में जो भी स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन बच्चों को। तो दोस्तों, मैं चाहता हूं कि शेक्सपियर के लिए इससे बड़ा ट्रिब्यूट कुछ नहीं हो सकता कि हम अवेयर हों, लोगों को अवेयर करें और बताएं शेक्सपियर के बारे में, शेक्सपियर की पर्सनैलिटी के बारे में। और इस माध्यम से, एक कंपटीशन के माध्यम से मैंने आपको अवेयर करने की कोशिश की है और मुझे बहुत अच्छा लगा कि इतने लिटरेचर लवर्स हैं हमारे इंडिया में और उनका रेस्पॉन्स बहुत दूर दूर से मेरे पास आ रहा है। मेरे पास जो रेस्पॉन्स आया राजस्थान, हरियाणा, कलकत्ता, अपना दिल्ली एनसीआर और उत्तर प्रदेश के बहुत से क्षेत्रों से, मध्य प्रदेश से, आंध्र प्रदेश से, सब जगह से, मतलब भारत के कोने-कोने से दोस्तों रेस्पॉन्स आ रहा है। सब लोग जो है अलग-अलग रूप से अपनी कृतियाँ, अपनी जो ड्राइंग्स हैं शेक्सपियर को लेकर वो भेज रहे हैं। ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों कि आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिल रहा है। अभी भी आपके पास चांस है, आप इसमें पार्टिसिपेट कीजिए दोस्तों, क्योंकि अब आपके पास टाइम, इसकी डेट जो है वो एक्सटेंड हो चुकी है। All India poem writing and drawing competition, इसकी डेट अब एक्सटेंड हो चुकी है। अब इसकी डेट हो चुकी है दोस्तों थर्टी अप्रैल। तीस अप्रैल तक आप मुझे अपने कंटेंट्स भेज सकते हैं। इसमें पोएम शेक्सपियर के ऊपर जो कि आपकी खुद की लिखी हुई होनी चाहिए। इसके अलावा कोई नाटक की थीम पर आधारित, शेक्सपियर के नाटक की थीम पर आधारित कोई भी तस्वीर या शेक्सपियर की खुद की तस्वीर। उम्मीद, कोशिश ये करें कि शेक्सपियर के नाटक की थीम पर आधारित हो तो ज़्यादा अच्छा होगा। और दोस्तों, इसके अलावा जो भी आप मुझे तस्वीर भेजते हैं, जो भी कंटेंट्स भेजते हैं, उसको मैं अपने फेसबुक पेज और अपने यूट्यूब पर भी जो है यहाँ पर अपने थंबनेल और प्रोफाइल इमेज के रूप में उस पर लगाऊंगा। और दोस्तों, एक चीज़ और कि आप लोग जो है मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पेज को भी। फेसबुक पेज है जो मेरा English literature and competitive grammar by Dr.SGoswamiclasses, इसको आप लाइक कर लीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी जो है प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों, इस जो प्रतियोगिता का रिजल्ट है मैं अपने यूट्यूब और फेसबुक पेज के माध्यम से ही घोषित करूंगा, तो इसके लिए इस पेज पर और यूट्यूब पर बने रहें। और दोस्तों, दूसरी बात ये कि आज मैं आपको जो सीसीएस यूनिवर्सिटी से जुड़े हुई एग्ज़ाम्स की न्यूज़ है वो भी एक न्यूज़ देने वाला हूं, तो बने रहिए इस चैनल पर और देखते रहिए मेरे इस चैनल को। Thank you very much, yours Dr.SGoswami.